नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों Bihar daroga mains का प्रैक्टिस डेली बेस पे चलाया जा रहा है जब तक आप सभी लोग का एग्जाम न खत्म हो जाए। और हाँ, आप सभी लोग का पता ही होगा प्लेटफार्म का जो आपका वो आपका वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू का सेट कंप्लीट हो चुका है। तो अगर आप सभी लोगों ने रिवाइज नहीं किया है और वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू का पीडीएफ नहीं डाउनलोड किया है तो आप जाइए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कीजिए और वीडियो को रिवाइज बेहतर तरीके से करना शुरू कर दीजिए। ये आपका सेवन नंबर का सेट है एडुटेरिया का, ये भी कंप्लीट करा दिया जाएगा। और हाँ, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये आपका हिंदी का भी सेट चला जाएगा, क्योंकि आपका हिंदी का भी इसमें सौ क्वेश्चन देखने को मिलेगा एग्जाम में पेपर फर्स्ट में। तो आपको वो भी कुछ मैं चार पांच प्रैक्टिस वो भी प्रोवाइड करा दूंगा ताकि आप सभी लोग बेहतर तरीके से वहाँ भी रिवाइज कर पाएंगे। तो चलिए सेट को शुरू करते हैं। कहता है कि राज्य पुनर्गठन आयोग ने किस वर्ष अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की? तो आंसर इसका सी हो जाएगा 1955 में। याद रखिएगा, रिपोर्ट प्रस्तुत की 1955 में। अगर राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना पूछा जाए तो आप उन्नीस सौ तिरपन मारिएगा। क्या मारेंगे? उन्नीस सौ तिरपन में। बहुत सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी अविलंबनीय लोक महत्व के मामले पर तुरंत चर्चा के लिए स्थगन प्रस्ताव लगाया जाता है। इस प्रकार के प्रस्ताव लाने के लिए कितने सदस्य का समर्थन आवश्यक होता है? तो आंसर आपका बी हो जाएगा, पचास सदस्यों का समर्थन यहाँ पे आवश्यक होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, वित्तीय आपातकाल की घोषणा को मंजूरी देने के लिए संसद में किस प्रकार की बहुमत की आवश्यकता होती है? तो करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा, सामान्य बहुमत द्वारा। देखिए कि वित्तीय आपात की घोषणा को मंजूरी देने के लिए आपकी संसद के किसी भी सदन द्वारा सामान्य बहुमत की यहाँ पे पारित होना जरूरी होता है। संघीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन विशेषताएं नहीं है? तो करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा, एकल नागरिकता। याद रखिएगा, एकल नागरिकता, एकल नागरिकता संघीय संविधान की विशेषताएं नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से किस संशोधन के लिए संसद के विशेष बहुमत एवं आधे राज्यों के विधान मंडलों के स्वीकृति की आवश्यकता होती है? तो आंसर आपका चौबीस का डी हो जाएगा, संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, यानी डी आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कहता है किस संविधान संशोधन द्वारा यह प्रस्ताव किया गया है कि मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत होगी? तो आंसर याद रखिएगा, आपका आंसर डी हो जाएगा, इक्यानवा संविधान संशोधन अधिनियम। ये आपका दो हज़ार तीन द्वारा निर्धारित किया गया था, आप इसको याद रखिएगा, दो हज़ार तीन द्वारा। संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है?
तो आंसर आपका डी हो जाएगा, अनुच्छेद 118 के तहत। देखिए आप इसको याद रखिएगा कि संविधान के 118 में, सॉरी 108, 108 में संसद के संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था की गई है। याद रखिएगा 108 में। अगर बोला जाए आपका कि 118 में क्या किया गया है तो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा द्वारा, ये आपका 118 के तहत किया गया है। क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन सा रिट सार्वजनिक प्राधिकरण एवं निजी व्यक्ति दोनों के खिलाफ जारी किया जाता है? तो करेक्ट आंसर आपका 27 का ऑप्शन ए हो जाएगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण। याद रखिएगा बंदी प्रत्यक्षीकरण आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा सांप्रदायिक आधार पर सिखों, ईसाइयों, आंग्ल भारतीय और यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचन के सिद्धांतों का विस्तार किया गया है? तो आंसर आपका 28 का बी हो जाएगा, 1919 के अधिनियम द्वारा। देखिए 1919 के अधिनियम के द्वारा सिखों, ईसाइयों और आंग्ल भारतीय यूरोपियों के लिए यहाँ पे निर्वाचन का सिद्धांत विस्तारित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से किसके द्वारा संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था? तो आंसर आपका 29 का बी हो जाएगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। देखिए ये कब किया गया था? तो 13 दिसंबर 1946 में, याद रखिएगा डेट आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपातकाल के समय मूल अधिकारों का स्थगन निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से भारतीय संविधान में ग्रहण किया गया? चलिए आंसर करिए। तो आंसर आपका 30 का क्या हो जाएगा? जर्मनी के वीमर संविधान से, यानी डी आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31 पे आते हैं। कहता है कि संविधान का अनुच्छेद दो सौ तिरालीस क निम्न में से किसके यानी किससे संबंधित है? तो मेरे प्यारे साथियों सभी का आंसर यहाँ पे सही आना चाहिए। तो आंसर आपका बी हो जाएगा, राज्य निर्वाचन आयोग। नोट करिएगा। विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? होम्योपैथी के दिवस में, होम्योपैथी दिवस के बारे में पूछा गया है तो याद रखिएगा 10 अप्रैल को होम्योपैथी के रूप में मनाया जाता है। और किसके याद में मनाया जाता है तो याद रखिएगा हैनीमैन के, यानी सैमुअल हैनीमैन की याद में विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 33, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने स्वास्थ्य कारणों के वजह से अपना पद से इस्तीफा दे दिया है? तो आंसर याद रखिएगा आपका जापान आंसर हो जाएगा, क्योंकि अगर देखा जाए तो जापान के प्रधानमंत्री शिंजो अबे ने अपने स्वास्थ्य कारणों की वजह से इस्तीफा दे दिया है। जापान की राजधानी सभी को पता ही होगा टोक्यो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय पंचांग यानी नेशनल कैलेंडर के संबंध में कौन सा कथन सही है? चलिए आंसर करिएगा। तो आपका 34 का आंसर डी हो जाएगा, न तो एक और ना ही दो, याद रखिएगा। ठीक है, भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर शक संवत पर आधारित है और ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ आपका 22 मार्च उन्नीस को अपनाया गया था। आप इसको याद रखिएगा। विश्व विकास रिपोर्ट यानी वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था का वार्षिक प्रकाशन है? तो आंसर आपका 35 का सी हो जाएगा, विश्व बैंक। देखिए यह 1900, याद रखिएगा 1978 में प्रकाशित किया गया था। विश्व बैंक की स्थापना देखा जाए तो कब हुआ था? तो 1945 में। विश्व बैंक का 1945 में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो वाशिंगटन डीसी में है। नोहकलिकाई जलप्रपात किस प्रदेश में है? तो आंसर याद रखिएगा आपका मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वंदे मातरम योजना का संबंध किससे है? तो आंसर आपका सी हो जाएगा, गर्भवती महिलाओं से आपका वंदे मातरम योजना संबंधित किया गया है। आप इसके बारे में जानिएगा कि महिला पहली बार गर्भवती हुई है, वैसे महिलाओं का इस योजना के तहत पाँच हजार रुपये देने का प्रावधान किया गया है वंदे मातरम योजना के तहत, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इसमें से पूछा गया है कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो आपका आंसर डी हो जाएगा, संतूर बदरुद्दीन डागर, ये आपका गलत है। देखिए संतूर आपका भजन भजन सोपारी हो जाएगा, शिव कुमार शर्मा हो जाएगा, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस कहता है सर्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? सर्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो याद रखिएगा ऑफियोलॉजी आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। अगर छिपकली का देखा जाए तो सोरोलॉजी आपका आंसर हो जाएगा। अगर कीड़ा का देखा जाए तो आपका एंटोमोलॉजी हो जाएगा, आप इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस पे आते हैं कि भारत का पहला समुद्री संग्रहालय कहाँ पर खोला जाएगा? तो आंसर आपका बी हो जाएगा गुजरात में। याद रखिएगा गुजरात में भारत का पहला समुद्री संग्रहालय जो आपका लोथल में पड़ता है, यानी गुजरात के लोथल में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्न में से कौन सा प्रक्षेपास्त्र है जो सतह से सतह मार करता है? चलिए आंसर करिएगा। तो आंसर आपका इकतालीस का सी हो जाएगा, यानी अग्नि आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। देखिए सतह से सतह आपका अग्नि है, पृथ्वी है, धनुष है। अगर सतह से प्रकाश के बारे में पूछा जाए तो आप क्या मारेंगे? त्रिशूल मारिएगा और आपका आकाश मारिएगा, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस, भवानी काबनी को दक्षिण भारत की प्रमुख नदी है, यह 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 किसकी सहायक नदी है? तो यह किसकी सहायक नदी है? तो याद रखिएगा आंसर आपका ए हो जाएगा कावेरी का। किसका? कावेरी का, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तिरालीस, भारतीय मौसम विभाग के अनुसार वार्षिक वर्षा का वितरण सबसे अधिक देखने को मिलता है किसमें? चलिए फास्ट आंसर करिए। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, दक्षिण पश्चिम मानसून के समय में, यानी बी आपका आंसर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, प्रसिद्ध पुस्तक व्हाइट टाइगर जिसे वर्ष 2018 में मान बुकर पुरस्कार प्राप्त हुआ, इसके लेखक कौन हैं?
तो इसके लेखक देखा जाए तो आपके अरविंद अडिगा हो जाएगा, यानी आपका आंसर सी हो जाएगा। इन्हें चालीसवां मैन बुकर प्रसार, चालीसवां मैन बुकर पुरस्कार दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इनमें से बताना है कौन सुमेलित नहीं है, तो आपका आंसर सी हो जाएगा माना दर्रा अरुणाचल प्रदेश। ये आपका गलत है क्योंकि माना दर्रा जो अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, ये आपका उत्तराखंड में है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस कहता है कि भारत के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग में वन एवं वृक्षों का विस्तार पाया जाता है? तो करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत। याद रखिएगा भारतीय वनस्पति रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत के कुल क्षेत्रफल यानी चौबीस दशमलव पाँच छः लगभग भाग पर वृक्षों एवं वनों का विस्तार पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, बिहार के किस जिले में काला गेहूं की खेती की शुरुआत की गई है? तो करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा दरभंगा में। याद रखिएगा दरभंगा जिले में काले गेहूं की खेती की शुरुआत की गई है। इंदिरा गांधी नहर परियोजना निम्न में से कौन सा राज्य लाभान्वित नहीं होता है? तो करेक्ट आंसर आपका 48 का डी हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। आइए भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना सतलज नदी पर स्थित है, इसमें केवल राजस्थान, पंजाब एवं हरियाणा राज्य जो है वो लाभान्वित है। 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार, अगला क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या की कितनी प्रतिशत जनसंख्या बिहार में निवास करती है? तो आपका आंसर बी हो जाएगा आठ दशमलव छः प्रतिशत। आप इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, निम्नलिखित में से भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? भारत का गहरा बंदरगाह पूछा गया है तो आंसर आपका सी हो जाएगा विशाखापट्टनम। देखिए अगर बात करें कि जबकि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह तो आपका मुंबई है और कृत्रिम बंदरगाह पूछा जाए तो आप क्या मारेंगे? चेन्नई मारिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी कपास की खेती हेतु सर्वाधिक उपयुक्त होती है? तो करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा लाल मिट्टी। याद रखिएगा लाल मिट्टी कपास के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए निम्न में से कौन सी गैस सर्वाधिक उत्तरदायी है? तो आंसर आपका ए हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए ग्लोबल वार्मिंग हेतु सर्वाधिक उत्तरदायी गैस सभी को पता ही होगा सी ओ टू हो जाएगा। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रसार प्रचार हेतु कितना समय मिलता है?
तो आंसर मेरे प्यारे साथियों आंसर सही करिएगा, आपका दो सप्ताह मिलता है, क्योंकि अगर राष्ट्रपति का चुनाव प्रसार करना है तो दो सप्ताह का यहाँ पे समय लग जाता है। नो करेक्ट जयमंडल नीचे मेघालय की निम्न में से किस पहाड़ी का हिस्सा है? तो आंसर आपका 54 का ए हो जाएगा गारो। क्या हो जाएगा? गारो आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। Question नंबर 55, भारत श्रीलंका के बीच अवस्थित है। भारत श्रीलंका के बीच अवस्थित है, तो आंसर याद रखिएगा आपका आंसर डी हो जाएगा, केवल एक और तीन, यानी पाक जल संधि और आपका मन्नार की खाड़ी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विक्टोरिया जलप्रपात निम्न में से किस नदी पर स्थित है? तो करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, जैम्बेजी नदी। जैम्बेजी नदी आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर संतावन कहता है कि शेर शाह के समय मौजूदा सरकार पैदावार का कुल कितना भाग लगान के रूप में वसूली करती थी? तो आंसर सभी को याद होना चाहिए, ऑप्शन ए हो जाएगा एक बटा तीन हो जाएगा, क्योंकि शेर शाह के उत्पादन के समय एक बटा तीन भाग कर के रूप में वसूल किया जाता था। क्वेश्चन नंबर अंठावन, बजट प्रस्तुत करने के लिए कितने दिनों के अंदर बजट पारित करना आवश्यक है? तो आंसर आपका अंठावन का सी हो जाएगा पचहत्तर दिन। याद रखिएगा 75 डे आपका यहाँ पे बजट आ, बजट पारित करने का आवश्यक डे लगता है। निम्न में से देखते हैं अगला कि निम्न में से दक्षिण अफ्री दक्षिण अमेरिका का कौन सा देश स्थल रुद्र है? चलिए आंसर करिए। तो आंसर आपका बी हो जाएगा पराग्वे। देखिए अगर बात करें कि दक्षिण अमेरिका के दो देश स्थल हैं, वे पराग्वे और दूसरा देखा जाए तो बोलीविया हो जाएगा, बोलीविया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य में शर्करा का पाचन कहाँ प्रारंभ होता है? चलिए आंसर करिएगा। तो आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा मुख गुहा से। क्या हो जाएगा? मुख गुहा से। क्वेश्चन नंबर इकसठ, मनुष्य के हृदय के किन कक्षों में अशुद्ध रक्त का परिवहन होता है? चलिए फास्ट आंसर करिएगा। तो आंसर आपका डी हो जाएगा दाया अलिंद एवं दाया निलय से। देखिए हमारे हृदय हमारे परिवहन तंत्र का केंद्रीय अंग होता है जो हमारे हृदय से शुद्ध एवं अशुद्ध दोनों प्रकार के रक्त का परिवहन करता है। हृदय के दाहिने अलिंद में अशुद्ध रक्त जमा होता है जो दाहिने निलय में आपका जाता है। आप इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 62 यानी बासठ, ज़्यादा तेज दौड़ने के बाद हमारी जांघों की मांसपेशियां में दर्द क्यों होने लगता है? ऐसा इसलिए होता है कि इनके पेशी तंतुओं के बीच लैक्टिक अम्ल जमा हो जाता है, यानी सी आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 63, अमीबा तथा प्रोटोजोआ निम्न में से किस जगत के अंतर्गत आता है? चलिए आंसर करिएगा। तो आंसर आपका ए हो जाएगा प्रोटिस्टा में, याद रखिएगा। देखिए अगर बात करें कि सिक्सटी थ्री में कि प्रोटिस्टा जगत में एक कोशिकीय यूकैरियोटों की जीव आते हैं, अमीबा तथा प्रोटोस्टा प्रोटिस्टा जगत के अंतर्गत आते हैं। Question नंबर चौंसठ, कौन सी क्रिया से ऊर्जा प्राप्त होता है? कौन सी क्रिया से ऊर्जा प्राप्त होता है? तो आपका आंसर डी हो जाएगा, पोषण क्रिया से। देखिए, प्रत्येक सजीव को अपने शरीर में होने वाले जैविक प्रति प्रक्रियाओं के लिए <clears throat> माफी चाहेंगे, ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा उन्हें पोषण से प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से कौन स्थलीय आवास का अजैविक घटक है? चलिए आंसर करिएगा। तो आंसर आपका 65 का ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी, यानी वायु, मृदा, जल हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है? चलिए आंसर करिएगा। आंसर क्या होगा? आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, फास्फोलिपिड आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 66 का, निम्न में से कौन ऊतक का उदाहरण है? आंसर डी हो जाएगा, एक दो तीन, यानी रक्त पेशी फ्लोएम आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। एनाटॉमी विज्ञान की एक शाखा है जिसमें अध्ययन किया जाता है किसका? किसका अध्ययन किया जाता है? तो आंसर याद रखिएगा, आपका आंसर सी हो जाएगा, जानवरों एवं पौधों की संरचना के लिए, यानी सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 68 का, याद रखिएगा। अब आते हैं 69 पे, यदि व्यक्ति को गलत समूह का रक्त दे दिया जाए तो निम्नलिखित में से क्या परिणाम होता है? इसमें से कौन सा परिणाम होता है? तो आंसर याद रखिएगा, आरबीसीएस का संश्लेषण हो जाता है, यानी सी आपका आंसर यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। मधुमक्खी के डंक मारने पर निम्न में से किस पदार्थ के उपयोग से आराम मिलता है? चलिए आंसर करिए। 70 का आंसर आपका डी हो जाएगा, यानी बैंकिंग सोडा से। देखिए, मधुमक्खी के डंक मारने पर जो डंक मारे गए अंग में दुर्बल क्षारकों के उपयोग से आराम मिलता है। क्योंकि बैंकिंग सोडा जो होता है एक दुर्बल क्षारक होता है, इसलिए डंक मारे गए अंग में इसका उपयोग करके इससे आराम पहुंचाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 71, दो सेलों के दो सेलों से बनी बैटरी में क्या होता है? तो आंसर आपका 71 का सी हो जाएगा, एक सेल का धनात्मक सिरे दूसरे सेल के ऋणात्मक सिरे से जुड़ा रहता है। 72, तेल एवं जल के मिश्रण से उसके अवयवों को निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा अलग किया जाता है? चलिए आंसर करिए। तो आंसर आपका 72 का बी हो जाएगा, निथारता, सॉरी निथारना आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा सभी लोगों का।
दूध से दही बनना किस प्रकार के परिवर्तन की श्रेणी में आता है? चलिए करेक्ट आंसर करिएगा। तो सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री का आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन आपका यहाँ पे हो जाएगा। अब ये पॉइंट याद रखिएगा कि जिन्हें उल्टा नहीं किया जा सकता उन्हें अनुक्रमणीय परिवर्तन कहते हैं, जैसे दूध का दही बनना, उसके बाद लोहे में जंग लगना, आप इसको याद रखिएगा। किसी भौतिक राशि के पूर्ण विवरण के लिए आवश्यक कौन सा है? तो 74 का आंसर सी हो जाएगा, ए बी, यानी मात्रक और संख्यात्मक मान हो जाएगा आंसर। प्रतिबल का एसआई मात्रक क्या होता है? प्रतिबल का एसआई मात्रक क्या होता है? तो आंसर आपका ए हो जाएगा, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर आपका यहाँ पे आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा 75 का। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 75 का, सही है। 76 पे आते हैं कि द्रवों तथा गैसों में ऊष्मा का स्थानांतरण निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा होता है? चलिए आंसर करिएगा। तो आंसर आपका 76 का बी हो जाएगा, संवहन के द्वारा। देखिए द्रव एवं गैस ऊष्मा के कुचालक होते हैं, इसलिए इन्हें चालन विधि द्वारा गर्म नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में प्राकृतिक सूचक हैं। निम्नांकित में प्राकृतिक सूचक है तो आपका उपयुक्त में से सभी हो जाएगा, यानी लिटमस, हल्दी का रस और चाइना गुलाब। क्या हो जाएगा? डी आपका आंसर यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन, सॉरी, निम्नलिखित में से सौर कुकर के लिए किसका उपयोग किया जाता है? चलिए आंसर करिएगा। तो आंसर आपका बी हो जाएगा, अवतल दर्पण। क्या हो जाएगा? अवतल दर्पण यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। मिट्टी के अपमार्जक कौन होता है? मिट्टी के अपमार्जक कौन होता है? तो आंसर आपका ए हो जाएगा, जीवाणु। देखिए जीवाणु प्राकृतिक अपमार्जक हैं, ये मृत व सड़े हुए पदार्थों का प्रयोग कर मिट्टी की उत्पादकता बढ़ाते हैं। निम्नलिखित में से किसने अपने आ, किसने अपने पुस्तक में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट वर्णन किया है? तो करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा, मेगास्थनीज ने। सिंधु घाटी सभ्यता का वह स्थल जो घग्गर नदी के किनारे बसा हुआ है वो कौन सा है? तो याद रखिएगा आपका कालीबंगा हो जाएगा। देखिए कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले का एक प्राचीन एवं ऐतिहासिक हड़प्पा सभ्यता का स्थल माना जाता है। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग, जिसे यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है, इसने किस अवधि में भारत की यात्रा की? चलिए देखते हैं किसको याद है। तो आंसर आपका बी हो जाएगा, छह सौ उनतीस से 645 ईस्वी के बीच में किया था। इन्होंने हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान भारत का यात्रा किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83, निम्नलिखित मध्यकालीन संतों को कालानुक्रम अनुसार सजाइए।
तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? 83 का आंसर आपका बी हो जाएगा, यानी शंकराचार्य, रामानुज, माधवाचार्य और बल्लभाचार्य। देखिए शंकराचार्य का अगर जन्म देखा जाए तो नौवीं सदी के केरल में हुआ था। उत्तर भारत में रामानंद ने अपने विचार तथा भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार किया था। चंगेज खां का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ? तो ये किसके शासनकाल में हुआ था? इल्तुतमिश के शासनकाल में चंगेज खां का आक्रमण हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? चलिए आंसर करिएगा। तो आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा? एटी फाइव का आंसर अगर देखा जाए तो आपका आंसर बी हो जाएगा, यानी लॉर्ड हेस्टिंग आपका पिंडारियों का दमन हो जाएगा। याद रखिएगा, अगर लॉर्ड विलियम बैटिंग पूछा जाए, यानी लॉर्ड विलियम बैटिंग, तो आप मारिएगा अंग्रेजी शिक्षा। अगर वारेन हेस्टिंग पूछा जाए तो आपका वारेन हेस्टिंग क्या हो जाएगा? मदरसा का स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस भू राजस्व पद्धति में खेत के मालिकों से भू राजस्व की वसूली की जाती थी? तो आंसर आपका 86 का बी हो जाएगा, रैयतवाड़ी। क्या हो जाएगा? रैयतवाड़ी आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। महारानी लक्ष्मीबाई ने अठारह सौ सत्तावन क्रांति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? चलिए आंसर करिएगा। तो इनका जन्म देखा जाए तो वाराणसी में हुआ था, याद रखिएगा वाराणसी में, ठीक है। 19 नवंबर 1828 को इनका जन्म हुआ था वाराणसी में। वार्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए बंगाली से अंग्रेजी भाषा में परिवर्तित कर दी जाने वाली पत्रिका कौन सी थी? तो आंसर याद रखिएगा, आपका आंसर क्या हो जाएगा? अमृत बाजार पत्रिका आपका यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा। आप इसको याद रखिएगा। इसके स्थापना कौन-कौन किए थे? तो याद रखिएगा शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल, आ, आ, मोतीलाल घोष आपका यहाँ पे दो भाइयों ने किया था। एज ऑफ कंसेंट एक्ट में लड़कियों के लिए विवाह की आयु निर्धारित की गई है कितनी वर्ष? तो ये किया गया है कितना, तो सभी को पता ही होगा, ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 12 वर्ष। देखिए एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे में लड़कियों के लिए विवाह की आयु दस, दस वर्ष की गई थी, लेकिन इसे बढ़ा करके 12 वर्ष कर दी गई है। दक्कन कृषक राहत अधिनियम पारित किया गया है, तो आंसर आपका सी हो जाएगा अठारह सौ उन्यासी में। दक्कन कृषक राहत अधिनियम अठारह सौ उन्यासी में किया गया था, आप इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 91 क्या कहता है, देखते हैं इसको। कहता है कि भारतीय स्वतंत्रता लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई?
तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, तारकनाथ दास। याद हो जाएगा आप सभी लोग को, तारकनाथ दास हो जाएगा। इंडियन इंडिपेंडेंस लीग देखा जाए तो 1907 में इसका स्थापना अमेरिका में तारकनाथ दास ने किया था। निम्नलिखित में से किसके संस्थापक भगत सिंह नहीं थे? तो आंसर सभी को याद ही होगा, आपका इंडियन रिपब्लिक आर्मी हो जाएगा। ठीक है, इंडियन रिपब्लिक सेना को सूर्य सेन और अनुशीलन समिति संगठन ने इसका स्थापित किया था कब? तो 1930 में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि निम्न में से निम्न में से किस सूची के विषय पर राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं करता है? तो करेक्ट आंसर आपका तिरानवे का बी हो जाएगा, राज्य सूची के द्वारा। एस्ट्रोजन किसके द्वारा स्रावित होता है? एस्ट्रोजन किसके द्वारा स्रावित होता है? तो याद रखिएगा आपका अंडाशय हो जाएगा। प्रसिद्ध पर्वत पिंडसर किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो करेक्ट आंसर आपका 95 का ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड। आप सभी लोगों का आंसर यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। देखिए पिंडसर, नैनीताल, राखी खेत आदि ये सब आपका कहाँ पे है? तो उत्तराखंड में है। निम्न में से कौन सा देश आसियान का सदस्य है? चलिए आंसर करिएगा। तो आसियान का देखा जाए तो आपका म्यांमार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? म्यांमार। देखिए इसके सदस्य सभी को पता ही होगा आपका कौन कौन से हैं। तो आपका Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और आपका वियतनाम हो जाएगा। जीएसटी की विभिन्न दरों के संदर्भ में अंतिम निर्णय लेने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो आंसर आपका 96, 97 का सी हो जाएगा, जीएसटी परिषद को। किसको? जीएसटी परिषद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयात एवं निर्यात पर लगाए जाने वाले कर को किस नाम से जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर आपका 98 का डी हो जाएगा, सीमा शुल्क हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सीमा शुल्क, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 99, निम्नलिखित ई ईंधनों में कौन सा न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? चलिए आंसर करिएगा। तो सभी का आंसर यहाँ पे सी होना चाहिए, हाइड्रोजन। देखिए डीजल, कोयला आदि से सर्वाधिक प्रदूषण होता है, जबकि हाइड्रोजन से कम से कम प्रदूषक वाहक होता है, यानी कम से कम होता है। भारत में बेरोजगारी के आंकड़े एकत्रित एवं प्रकाशित कौन करता है? तो याद रखिएगा नीति आयोग तो करता नहीं है यहाँ पे। देखिए ऑप्शन अगर आप एलिमिनेट करेंगे तो आपका आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। तो आंसर 100 का क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। यानी भारत में बेरोजगारी आंकड़े का एकत्रित कौन करता है? तो एनएसएसओ करता है, याद रखिएगा। तो दोस्तों आपका सात नंबर का सेट कंप्लीट हो चुका है, आपका जल्द ही सेट आगे आएगा। हिंदी का भी सेट प्रोवाइड किया जाएगा ताकि आप सभी लोग हिंदी में भी अच्छा स्कोर कर पाएँ, ताकि आप सभी लोग का इस बार सिलेक्शन हो पाए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।